दोस्तों खुशखबरी है आप सभी DD Free Dish के ग्राहकों के लिए, क्योंकि दोस्तों अब आपको 90 से ज्यादा यानी कि 100 प्लस टेस्ट स्लॉट जिन पर ई ऑक्शन के माध्यम से TV channel देखने को मिलने वाले हैं। यानी कि दोस्तों अभी आपको एक DD Free Dish पर TV channel देखने को मिल रहे हैं और कुछ ही दिनों के बाद आपको 250 plus TV channel DD free dish पर देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों इस खबर का पूरा प्रूफ हम आपको इस video में बतलाएंगे और दिखलाएंगे। तो दोस्तों Prasar Bharati के CEO Gaurav Dwivedi जी ने एक वेब न्यूज को दिए अपने इंटरव्यू में बतलाया कि हम DD Free Dish पर चैनलों को इंक्रीज करने जा रहे हैं। तो दोस्तों इन्होंने यहां पर कारण भी बताया है और बहुत सारी जानकारियों को इस वेब न्यूज पोर्टल को अपने दिए इंटरव्यू में बतलाया है। उन सारी बातों को हम आप लोगों के सामने यहां पर बतलाएंगे और साथ में हम प्रूफ भी दिखलाएंगे। तो दोस्तों आइए सबसे पहले मैं आप लोगों को यहां पे बतलाता चलूं। वेब न्यूज पोर्टल लिखता है कि Prasar Bharati ने अपने free direct to home DTH platform free dish की पहुंच को बढ़ाने के लिए फ्री टू एयर चैनल्स की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए 2024 में स्लॉट्स की संख्या को बढ़ाने का निर्णय लिया है, इरादा कर रहा है, जहां पर आप विथ प्रूफ के साथ देख सकते हैं। हम और ट्रांसपोंडर को बढ़ाएंगे और ट्रांसपोंडर को बढ़ाने का काम चल रहा है। तो दोस्तों 2024 आप लोगों के लिए बहुत ही खुशियों भरा होगा, लेकिन दोस्तों 2024 तक मेरी जो थ्योरी का कहती है कि शायद जो ये टीवी देखने वालों की संख्या है ये कम हो जाए, क्योंकि दोस्तों अब इंटरनेट मोबाइल का जमाना है। Online Android TV box, Android TV के माध्यम से लोग Television अब देखना स्टार्ट कर चुके हैं और लोग देख रहे हैं। तो दोस्तों हो सकता है Prasar Bharati का यह कदम थोड़ा देरी का हो गया हो, यानी ये Prasar Bharati ये काम जो करने जा रही है 2024 इन्होंने अपना लक्ष्य रखा है, 2024 काफी लंबा समय हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों टेक्नोलॉजियां इतनी तेजी से आगे बढ़ रही हैं और हम सिर्फ 170, 75 या 140-50 चैनलों के पीछे ही हैं। अभी एंड्रॉयड का जमाना आ गया है जहां पर ना एंटीना लगता है, ना ही आपको यहां पर कुछ और आपको कुछ चुकाना होता है, बस आप इंटरनेट लगाइए और दुनिया भर के मनोरंजन आप बस एक Television या एक एंड्रॉयड टीवी के माध्यम से अपने Television में ले सकते हैं। तो दोस्तों वैसे आप लोगों को क्या लगता है, क्या 250 TV Channel 2024 में मिलना बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत ही छोटी बात है। अगर 2023 में मिल जाता, अगर वही 2020 में मिल जाता तो शायद जो Prasar Bharati है, Prasar Bharati की जो पहुंच है अभी तो बहुतों में है, करोड़ों में है, मगर कुछ चैनल्स और आते, नए आते और लोग उन चैनलों के पीछे खींचे चले आते, और भी चैनल्स आते, Prasar Bharati की इससे कमाई भी होती। तो Prasar Bharati को ये कदम पहले उठाना चाहिए था कि नए स्लॉट्स को ऐड कर देना टेस्ट स्लॉट के रूप में। अगर Prasar Bharati इसी साल में या इसी साल जून जुलाई तक जब ई ऑक्शन होने वाले हैं तब तक अगर कुछ नए स्लॉट्स को ऐड कर देती है तो बहुत अच्छी बात है। वैसे आप लोगों का क्या ख्याल है जरूर बताइएगा। इतनी बेहतरीन जानकारी और इसका पूरा लिंक मैंने इसी video के डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाकर आप लोग चेक कर सकते हैं। video देखने के लिए दोस्तों आप लोगों का बहुत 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 शुक्रिया।